नमस्कार बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा के इस वीडियो के अंदर सीखेंगे भारत की खोज किताब का पाठ नंबर छः, जिसे शीर्षक दिया गया है अंतिम दौर एक। आगे भी हमने भारत की खोज के अंदर बात की थी कि ये पूरा हिस्ट्री के ऊपर आधारित होने के कारण हम इसके क्वेश्चन आंसर ही डिस्कस करेंगे। तो आज अंतिम दौर एक के क्वेश्चन आंसर शुरू करें तो सबसे पहले
प्रश्नोत्तर के साथ साथ हम थोड़ी सी जानकारी और भी प्राप्त करते जाएँगे। तो सबसे पहले अंग्रेज़ों के समय में दो मुख्य वर्ग जन्मे, यानी कि दो ऐसे विभागों का जन्म हुआ। अब कौन से दो ऐसे विभाग थे? तो पहला है मालगुजारी और दूसरा है पुलिस। तो आप कहेंगे कि पुलिस से तो हम समझ गए कि एक विभाग है जो नियमों का पालन करवाता है, लेकिन ये मालगुजारी क्या है? तो हमारा पहला प्रश्न भी वही है, मालगुजारी से आप क्या समझते हैं? तो इसका जवाब इस तरह लिख सकते हैं हम कि मालगुजारी है वह एक प्रकार का कर है, कर यानी कि टैक्स, एक प्रकार का टैक्स है, लेकिन वो किसे लागू होता है? तो गाँव से शहरों में लाए या ले जाने वाले सामान पर सरकार की ओर से ये लगाया जाता है कि गाँव से शहरों में जो सामान लिया जाता है उस पर टैक्स लगाया जाता है, उसे मालगुजारी कहा जाता है। इससे क्या होता था कि अंग्रेज़ों को इससे काफ़ी पैसे मिल पाते थे। अब कई बार हम सोचते हैं कि भारत साधन संपन्न होने पर भी, यानी कि भारत के अंदर इतनी सुविधाएँ होने पर भी भारत है वो गरीब कैसे बनता गया? तो भारत में सभी साधन होने पर भी भारत की जो जनता है अपने ही देश में गरीब होने लगी, क्योंकि उसे ब्रिटेन के सभी खर्च उठाने पड़ते थे। यहाँ क्या होता था कि अंग्रेज़ हैं वो रहते भारत में थे, लेकिन उनका परिवार वहाँ ब्रिटेन में होता था। ब्रिटेन के अंदर देश के अंदर कुछ भी सुविधाएँ चाहिए तो उसका जो खर्च होता था वो कहाँ से वो लोग प्राप्त करते थे? तो भारत से जो कर या टैक्स वसूल किया जाता था, लोगों को एक्स्ट्रा उनके पैसे हैं वो छीन लिए जाते थे। तो इस तरह से जो भी आमदनी होती, पैसे होते, वो अपने देश भिजवा देते। यानी कि इस तरह से भारत का पैसा है वो अपने देश इंग्लैंड में ही खर्च करते। इस तरह भारतवासी हैं वो और गरीब होते जाते। दूसरा प्रश्न देखें तो अंग्रेजी शासन के दौरान भारत ने किस किस क्षेत्र में विकास किया, यानी कि कौन से ऐसे क्षेत्र थे जिसमें भारत आगे बढ़ा? तो अंग्रेजी शासन में भारत ने नई तकनीकी यानी कि टेक्नोलॉजी, रेलगाड़ी, छापा खाना यानी कि जो प्रिंटिंग होता है, छापा खाना, दूसरी मशीनें व युद्ध के अधिक कारगर तरीकों का विकास हुआ। यानी काफ़ी सारी मशीनें भारत के अंदर आई और युद्ध के अंदर काम आए ऐसे मशीन भी भारत में उस समय शामिल हुए।
अब थोड़ी सी बात बंगाल की की जाए तो बच्चों, बंगाल है, उसमें जब पूरे भारत के अंदर ब्रिटिशर अभी फैल नहीं पाए थे तो सबसे पहले उन्होंने बंगाल के अंदर ही अपना शासन शुरू किया था। तो यहाँ पर हम ये जान सकते हैं कि बंगाल ब्रिटिश प्रशासन से अधिक परिचित था, क्योंकि सबसे पहले यानी कि वहाँ पर लगभग 50 वर्ष पहले ही ब्रिटिश शासन को स्थापित कर दिया गया था। यानी सबसे ज़्यादा वर्ष तक जिन्होंने गुलामी भुगती है वो हमारे भारत के बंगाल प्रदेश के लोग थे, पश्चिम बंगाल के। प्रश्न नंबर तीन है, बंगाल के महान समाज सुधारक कौन हुए? तो जवाब होगा राजा राम मोहन राय। वो बंगाल के सबसे आगे माने जाने वाले समाज सुधारक हुए, जिन्होंने नई जागृति लाने की कोशिश की। नई जागृति यानी कि समाज के अंदर जो खराब रिवाज हुआ करते थे उस समय, उसके विरुद्ध उन्होंने लोगों को जागृत किया। आगे का प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, राजा राम मोहन राय ने मुख्य रूप से किस कुरीति का अंत किया? तो कुरीति यानी कि जैसे हमने अभी बात की कि कुरीति यानी कि खराब रिवाज। तो राजा राम मोहन ने राय ने सती प्रथा नाम की जो कुरीति थी उसका विरोध किया या उसे समाप्त करवाया। सती प्रथा में क्या होता था बच्चों के जिस स्त्री का पति मर जाता है तो उस स्त्री को जिंदा जलाकर उसके प्राण दे दिए जाते हैं। यानी कि जब उसका पति मर जाता है, उसी की जब उस पति को जलाया जाता है, उसी के साथ उस स्त्री को भी उसी आग में जला दिया जाता है। तो ये थी कुरीति यानी कि खराब रिवाज, उसका भी राजा राम मोहन राय ने विरोध किया। यहाँ हम जान सकते हैं कि पति मर गया, उसके बाद कंपलसरी अगर स्त्री की जान ली जाए तो वो तो गलत बात है। तो इस तरह गलत बातों का विरोध राजा राम मोहन राय ने किया था। आगे का प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, भारतीयों ने प्रथम बार खुलेआम अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध बगावत कब की? बगावत यानी विरोध करना। तो कौन सा ऐसा समय था जब पहली बार भारतीयों ने अंग्रेज सरकार का विरोध किया? तो सन अठारह सौ सत्तावन में पहली बार विरोध किया। आगे का प्रश्न देखें तो प्रश्न नंबर छः है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने लोगों को क्या संदेश दिया? तो इसका जवाब हम लिख पाएंगे कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने लोगों को वेदों की ओर लौटो, यानी कि हमारे भारतीय समाज या हिंदू समाज की हम बात करें तो हमारे जो ग्रंथ हैं जिसके अंदर हमारे धर्मों की या हमारा जो रहन सहन कैसा होना चाहिए, ये सारी श्रेष्ठ बातें बताई गई हैं। तो उन वेदों की तरफ हम वापस लौटें, यानी कि उनका फिर से अध्ययन करें और अच्छी अच्छी बातों को हम ग्रहण करें। इसलिए दयानंद सरस्वती ने लोगों को संदेश दिया कि वेदों की ओर वापस लौटो।
आगे बात करें तो अब स्वामी विवेकानंद जी का परिचय मिलेगा थोड़ा सा हमें। तो आपका आगे का प्रश्न है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किन्होंने की? तो जवाब आएगा, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। बच्चों, आपको इसकी थोड़ी सी विशेषता बता दूं तो यह मिशन है या यह संप्रदाय है वो किसी भी सांप्रदायिकता के भेदभाव को नहीं मानता था, यानी कि किसी भी जाति धर्म को नहीं मानता था। इनके लिए सभी एक समान थे, ऐसा उनका मिशन था जिसे रामकृष्ण मिशन के नाम से प्रसिद्ध किया गया और इसकी स्थापना विवेकानंद ने की थी। आगे स्वामी विवेकानंद के बाद हम बात करेंगे रविंद्रनाथ टैगोर की। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन से शिक्षा केंद्र की स्थापना की? आपका प्रश्न नंबर आठ देखिए, तो जवाब आएगा कि रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन नाम के शिक्षा केंद्र की स्थापना की। अब रविंद्रनाथ टैगोर उच्च विचार वाले ऐसे लेखक और कलाकार भी थे, तो उन्होंने शांति निकेतन नाम की संस्था की स्थापना की है। तो ये कुछ प्रश्न आज हमने देखे हमारे भारत की खोज पार्ट नंबर छः अंतिम दौर एक के। ये सारे प्रश्न उत्तर आप नोटबुक के अंदर लिखेंगे और परीक्षा के लिए भी तैयार करेंगे।